तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हमसे क्या पूछा गया है। A conical vessel with base radius 5 centimetre and height 24 centimetre is full of water. तो यहाँ पे एक conical vessel है जिसका यहाँ पे जो बेस का रेडियस है वो यहाँ पे 5 सेंटीमीटर है और जो हाइट है यहाँ पे 24 सेंटीमीटर है, जो कि यहाँ पे पानी से पूरी तरीके से भरा हुआ है। This water is emptied into a cylindrical vessel of base radius 10 centimetre और वो पानी यहाँ पे खाली किया जा रहा है cylindrical vessel में जिसका रेडियस यहाँ पे 10 सेंटीमीटर है। Find the height to which the water will rise in the cylindrical vessel. तो हमें यहाँ पे हाइट बतानी है कि यहाँ पे कितना हाइट यहाँ पे इसका इंक्रीज होगा जब हम यहाँ पे वो पानी cylindrical vessel में डालेंगे। तो, तो करते हैं इसको यहाँ पे सॉल्व। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या क्या गिवन है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। हमें यहाँ पे क्या गिवन था, रेडियस गिवन था और हाइट गिवन थी। क्या गिवन था हमें, रेडियस गिवन है जो कि यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर है और जो हाइट गिवन है वो यहाँ पे कितनी है, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर गिवन है और दोनों यहाँ पे मैं conical vessel की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ वाटर, क्योंकि हमें यहाँ पे रेडियस और हाइट तो पता है तो हम यहाँ पे वॉल्यूम निकाल सकते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ conical vessel, तो वॉल्यूम ऑफ conical vessel या वॉल्यूम ऑफ कोन भी बोल सकते हैं। इसका फॉर्मूला यहाँ पे क्या होता है, one upon three pi r square h होता है, ठीक है। तो वन अपॉन थ्री पाई की वैल्यू तो पता है आपको ट्वेंटी टू बाई सेवन ही लेनी है और जो रेडियस है वो हम यहाँ पे क्या लेंगे, फाइव इंटू फाइव और हाइट यहाँ पे ट्वेंटी फोर लेंगे, ठीक है। इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं, देखते हैं यहाँ पे हमारा कितना आंसर आएगा। तो मैं यहाँ पे इसको काटूंगा नहीं, इसको यहाँ पे नॉर्मल रखते हैं, फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे twenty two into twenty five into twenty four और नीचे हमारा आ गया सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन आ गया, ठीक है। इसको फिलहाल के लिए मैं अभी ऐसे ही रहने देता हूँ। और ये हमारा वॉल्यूम ऑफ conical vessel है और जो यूनिट होगी वो यहाँ पे क्या होगी, सेंटीमीटर क्यूब होगी, ठीक है। अब जो यहाँ पे क्या कर रहे थे, पानी जो खाली हो रहा था वो यहाँ पे conical vessel से cylindrical vessel में खाली हो रहा था। तो इसको हम यहाँ पे सिंपल क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं। तो according to question volume of water, volume of water of conical vessel, of conical vessel को हमें किससे कंपेयर करना है, volume of water in cylindrical vessel से कंपेयर करना है। Volume of water in cylindrical vessel से कंपेयर करते हैं, देखते हैं यहाँ पे हमारा क्या आंसर आएगा। तो volume of water in conical vessel का यहाँ पे कितना निकला, twenty two into twenty five into twenty four upon twenty one. और volume of water in cylindrical vessel, इसका जो फॉर्मूला होता है वो यहाँ पे क्या होता है, pi r square h. Volume of cylinder का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। इसकी वैल्यू भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं, twenty two into twenty five into twenty four upon twenty one. Pi की वैल्यू यहाँ पे ट्वेंटी टू बाई सेवन और जो रेडियस हमें गिवन था इसके लिए यहाँ पे टेन सेंटीमीटर गिवन है, तो टेन इंटू टेन और हाइट तो हमें नहीं पता, वो तो हमें निकालनी है, तो एच। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, एच को अलग रखना है और बाकी यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है। तो twenty two into twenty five into twenty four into seven और अपॉन में हमारा जाएगा twenty two into ten into ten into twenty one. तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू से यहाँ पे ट्वेंटी टू पूरा ही कट गया।
और यहाँ पे फाइव टू जा टेन, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन और यहाँ पे थ्री एट जा ट्वेंटी फोर एंड टू फोर जा एट और टू टू जा फोर। तो यहाँ पे एच सिंपल टू निकल रहा है हमारा। तो हाइट यहाँ पे हमारी कितनी आ गई, हाइट हमारी यहाँ पे आ गई टू और यूनिट आएगी हमारे सेंटीमीटर में। होप आपको ये वाला आंसर भी समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।